अब खत्म होने जा रही है मीत और मीत की कहानी। जी हाँ, अब जी टीवी के शो मीत में जनरेशन लीप आने वाला है, जिसके के बाद से शो में नई कहानी शुरू होगी और लीप के साथ कई नई एंट्रीज भी हो रही हैं। तो चलिए जानते हैं शो में लीप के बाद से कौन से स्टार्स एंट्री लेंगे। जैसे कि अब जी टीवी के नए प्रोमो में दिखाया गया है कि नौ और दस जनवरी को मीत और मीत एक दूसरे को अलविदा कहेंगे और दोनों की डेथ हो जाती है। और शो में इसके बाद से जनरेशन लीप आएगा, जिसके के बाद से एक नई कहानी शुरू होगी। आपको बता दें कि लीप के बाद से एक्टर आशीष सिंह और शगुन पांडे की एग्जिट नहीं हो रही है, बल्कि लीप के बाद भी यही दोनों लीड रोल्स करते दिखाई देंगे। हालांकि इनके अलावा शो से और स्टार्स एग्जिट ले रहे हैं और शो में काफ़ी नए स्टार्स की एंट्री होगी। लीप के बाद से अब शो में एंट्री हो रही है एक्टर मोहित के सचदेव की। मोहित सचदेव शो में लीड के ब्रदर की भूमिका में दिखाई देंगे। मोहित के सचदेव का यह डेब्यू शो होने वाला है और इनके अलावा शो में एंट्री ले रही है एक्ट्रेस प्राची कदम। प्राची कदम शो में लीड की सिस्टर की भूमिका में दिखाई देंगी। और लीप के बाद से सबसे बड़ी एंट्री हो रही है एक्टर Yogendra Vikram Singh की। Yogendra Vikram Singh अच्छा खासा नाम बना चुके हैं, जिनको कि गुम है किसी के प्यार में शो से खूब पॉपुलैरिटी हासिल हुई। और अब ये लीप के बाद से मीत शो में एंट्री लेंगे और इनका किरदार भी शो में काफ़ी अहम होने वाला है। हालांकि किस किरदार में दिखाई देंगे यह देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। और शो में एंट्री हो रही है चाइल्ड आर्टिस्ट हृदयांश शेखावत की। हृदयांश शेखावत के करैक्टर का नाम शो में वीर होगा। हृदयांश को बालवीर रिटर्न्स शो से पहचान मिली। इनके अलावा भी शो में और काफ़ी नई एंट्रीज होती दिखाई देंगी। तो आप जी टीवी के शो मीत में आने वाले जनरेशन लीप के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।